नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फोटो सॉप की दुनिया आज मैं आपको एक फोटो सॉप का मास्टर एक्सन देने वाला हूँ और एक एक्सन और एक्सी फाइल इस एक्सन के जरिए आप कोई भी सीट बना रहे हैं उसके अंदर सौफ्ट, सार्प या लेबल कोई भी अगर दस इमेजेस हैं आपके सीट के अंदर किसी एक में आप अपलाई करके दसों में सिंगल क्लिक में अपलाई करना चाहते हैं तो इस एक्सन के जरिए आप कर सकते हैं कोई भी प्रोसेस इस एक्सन के जरिए जितने भी इमेजेस हैं आपके सीट में उन सभी पे सिंगल क करना है आपको adjustment नहीं करना सिर्फ extract पे click करना है एस करना है यहाँ पे password मांगेगा यह password आपको वीडियो के तीन पार्ट में मिल जाएगा आप वहाँ से वीडियो पूरा देखके password यहाँ पे add कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे password copy किया हूं तो यहाँ पे paste कर देता हूं इसे okay करना है अब मैंने already यहाँ paste को copy किया हूँ था इसलिए पूछ रहा है फिर से हमें add to all कर देते हैं ठीक है तो यह हमारा setup हो चुका है अब हम अपने photoshop को on करना है और फिर उसके बाद action को load कर लेना है ठीक है तो चलिए हम अपने photoshop को on कर लेते हैं फिर उसके बाद देखते है अब हमें अपने windows में चले जाना है वहाँ action को बाहर लाना है यहाँ पे default action है इसे निकाल देते हैं फिर उसके बाद हम अपना action ड्रेक करके यहाँ पे रख देते हैं master action इसको हम button mode पे कर देते हैं इस action के जरीए हम अपने किसी भी action को दूसरा आपके पास जो भी action है उस action को multiple लेयर पर यूज़ कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं, एक seat open कर लेते हैं, पहले, ठीक है, कोई बना हुआ PhD, open कर लेते हैं, उसके उपर हम कोई भी action apply करके देखते हैं, किस तरीके से होगा, तो हम यहां पर कोई एक दूसरा action आपके पस जो भी पड़ा हो, जिसे आप apply करना या soft का, कोई साब भी action हो, सभी में एक साथ apply करने के लिए, आप अपना action लोड कर सकते हैं, यहां से जो four dot दीख रहा है, यहां से हमें action को load करना है, आपका जो भी action पड़ा है, आप उसे load कर ले, ठीक है, यह action हमारा load हो चुका है, अब इस action को मैं यहां पर set कर दे रहा हू ठीक है, layer के बगल में रख देता हूँ, अब जैसे हम layer panel में आ जाते हैं, यहां से जैसे चार images है, इन चारों को saved करके हमने select कर लिया, अब इसके अंदर हमें कोई साब ही action अपना, इसमें से कुछ भी action हमें apply करना है, यह जो इतनी action है, इसमें से कोई साब ही action हमें apply करना है, तो यहां पर repeat action जो हमने फहले load किया था, repeat action PS की दुनिया, इसपर हमें click करना है, इसपर जैसे ही click करेंगे, ऐसे Photoshop की दुनिया का panel कुलेगा, यहां से आपको अपना group select करना है, जो आपके action का group है, जैसे यहां पर मेरे action का group है, action का, ए İşte select करता हूँ, यहां पर यहां से जो भ टीक दिख रहा है, यहाँ पर run action selected layer, जो layer को हमने select किया है, वो यहाँ पर tick कर देना है, तो selected layer के उपर work करें, यह अगर tick होगा तो यह सभी layer के उपर level हो जाएगा, background, background सब पर light हो जाएगा, यह सौर्प लगाओगा, जो भी आप action rate करोगे, वो सभी वाले layer पर apply हो जाएगा, अगर यह तीसरे वाले पर check करोगे, तो जितने आपने layer select किया है, उस पर ही apply होगा, तो हमने यहाँ पर light 2 को select कर लिया, यहाँ से इसे add करना है, जैसे add बटन पर click करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर selection, action 1 हो चुका है, मतलब एक action इसने select कर लिया है, यहाँ पर process पर click करेंगे, तो देख सकते हैं, थोड़ी दिर में process होगा, और वो label चारो images के उपर apply हो जाएगा, single click में, थोड़ा सा वो process करेगा, फिर उसके बाद वो चारो apply हो जाएगा, इसके उपर, देख सकते हैं, चारो पर apply हो चुका है, अगर, चलो history में से हम वापस लाते हैं, अगर फिर से अगर इसमें हमें कुछ दूसरा action देना है, जैसे इन चारो को select करते हैं, ठीक है, इन चारो को select करने का दो वापस से हमें इस repeat action के उपर जाना है, repeat action पर click करना है, उसके बाद आपका, जो action का group है, वो select करना है, यहाँ से selected layer वाला select कर लेना है, अब यहाँ से आ एक से जादा action को use करते हैं, उसमें पहली बार में हमने सिर्फ एक ही label use किया, इसमें एक बार अब हम उससे जादा use करते हैं, जैसे यहाँ पर control L है, label इसे select करते हैं, यहाँ पर add पर click कर देते हैं, तो देख सकते है, selected action 1 लिखा हुआ, यहाँ पर आ चुका है, अगर दूसर select करते हुई, यहाँ पर आपका action करने लेगा, अब इसे एड पर click करेंगे, तो देख सकते हैं, यहाँ पर selection 2 हो चुका है, मतलब 11 लिखते हैं, अगर हमें और action को यहाँ इसको अक्षाह करना है, जैसे यहाँ पर control L हो भी click करने के यहाँ पर count 3 हो चुका है, मतलब 11 3 उप के उपर apply एक साथ होगा तो चलिए देख लेते हम इसको कैसे कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे तीन अप्लाई करने के बाद हम यहाँ पर प्रोसेस पर क्लिक किये ठीक है प्रोसेस पर जैसे क्लिक करेंगे तो देख सकते है पहले लेबल आ चुका है यह one by one हमारे सारे images पर apply होगा अगर आपने यहाँ पे अगर आपने यहाँ पे कुछ भी adjustment किया जैसे समय लो आपने ऐसा adjust किया बस example के लिए करना आपको अपने हिसाफ से है मैं सिर्फ दिखाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ color correction आपको अपने हिसाफ से करना है ठीक है जैसे आपने इस तरीके का कोई color correction कर लिया अब चाहते के यह सभी पे भी apply हो तो आप इसे save भी कर सकते हैं अब जब next time label पुछेगा तो दूसरे पर हम उसी को apply कर देंगे ठीक है अभी यह one by one होगा अभी लेबल हुआ अब इसमें color balance पुछेगा तो आप color balance यहां से correction कर नहीं रहा हूं सिर्फ बता रहा हूं इसलिए yellow कर रहा हूं कि आपको दिखाई दे कि यहां पर apply हो रहा है color correction ठीक है फिर इसके बाद एक कर्व खुलेगा यहां से अब इस कर्व को भी यहां से save कर सकते हैं यहां पर अपने कुछ adjustment करके यहां से save भी कर सकते हैं फिर वह से होने के बाद डाइरेक्ट आप यहां से उसे apply हुआ अब यहां पर आपको adjust करना है तो नहीं तो ओके करो आपको color balance करना है तो color balance करो देख सकते इस image के उपर हो रहा है यह वाला जो इमेज है one by one चारो image पर आएगा फिर हम यहां से okay करना अब करवा आया देख सकते यहां पर brightness contrast की जरूवत है तो हम यहां पर brightness और contrast adjust कर लेते हैं अब इसे हमें okay करना है अब यहां पर label आया अब अपने चौथे image पर देख लेना तीसरे image पर देख सकते हैं यहां पर इस image पर हो रहा आप देख सकते यहां पर लेबल तो आप one by one इसे okay करना है फिर color balance जो भी आपको देना जैसे मैं red yellow कर रहा हूं इसे okay किया फिर यहां पर curve पूछ रहा है करो से हम contrast कर लेते हैं जितना action हमने add किया तो तीनों सभी पर वर्क करेगा ठीक है यहां पर label आया तो मैं यहां से one वाला apply कर ले रहा हूं brightness थोड़ा इस image के हिसाफ से adjust कर लेता हूं फिर color balance तो color इसमें yellow की कमी है तो बढ़ा के हम yellow rate कर लेते हैं okay brightness और contrast को adjust करते हैं okay करते हैं तो देख सकते हैं सभी पे यह तीन action सभी पे single click में apply हो चुगा है इसी तरीके से आप सभी सीटों पर apply कर सकते हैं चलिए हम किसी और सीट पर apply करके यहां पर यहां पर देखते हैं तो आपको थोड़े अच्छे से पता चलेगा एक सीट ओपेन कर लेते हैं और हम कुछ images open कर लेते हैं और एक सीट क्रिएट करके उसके ऊपर देख लेते हैं यह से वर्ग करता है ठीक है जैसे यहाँ पर हमने इसे dragon drop करके फीट कर दिया अभ अभी मैं इसको color correction नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ यहाँ पर adjustment करके देखते हैं, और यह layer select किया, यहाँ पर इसे रख दिया, ओके यहाँ apply हो गया, एक इसके उपर कर देते हैं, इसे बन करते हैं, यहाँ पर करते हैं, ठीक है, यहाँ apply हो गया, और एक इस वाले frame में हम drag and drop करके apply क कर देते हैं, ठीक है, यह हमारी seat ready हो गई, अब हम इसमें किसी में भी उस action को apply करके देखते हैं, ठीक है, उस action के जरे हम एक action बना लेते हैं, और उसे apply करके देख लेते हैं, चलो, अभी जैसे हम यहाँ बटन mode निकाल के एक action create कर लेते हैं, color grading का, आप उस तरीके से same करना च अच्छा है, तो कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर मैं एक group बना ले रहा हूं, दूसरा, अभी यह वाला action मेरा निकाल देता हूं, बहुत सारा action नहीं दिखे, यहाँ पर, यहाँ एक action create करते हैं, ठीक है, रुक है, इस image के उपर करता हूं, sample के लिए इस image पर करता हूं, यहाँ एक action create कर लेता हूं, action one, इसका नाम देते हैं, cc, ठीक है, इसका cc नाम दे दिया, फिर इसके बाद हम, sorry, action को stop करते हैं, उसमें, image select कर लिया, इसलिए वो आ गया है, यहाँ पर वापस से, action को record करते हैं, जैसे हम filter में जाते हैं, यहाँ पर camera raw के अंदर आ जाते हैं, camera raw में कुछ adjustment करते हैं, जैसे हम basic adjustment कर लेते हैं, थोड़ी से जैसे yellow cut कर देते हैं, यहाँ पर highlight को थोड़ा कम कर होते हैं, shadow को increase करते हैं, थोड़ा से यहाँ black बढ़ा देते हैं, और यहाँ पर contrast कर देते हैं, थोड़ा exposure radius कर लेते हैं, यह सिर्फ example के लिए बता रहा हूँ, करना आपको अपने हिजाप से है, ठीक है, और मैं थोड़ा सा यहाँ पर color का saturation fast कर दे रहा हूँ, और इसका color change कर देता हूँ, थोड़ा सा, इस तरीके से हम समझ लेक example के लिए ऐसा tone तयार कर लिए, ठीक है, यह हमारा basic सा एक correction हो चुका है, यहाँ पर big net थोड़ा से कर देते हैं, यह हमारा apply हो चुका है, ठीक है, इस action को हम यहाँ से save भी कर लेते हैं, create preset करके यहाँ पर CC कुछ करके add कर देते हैं, चलो, यह हो गया, CC 2021 के नाम से इस preset को हमने यहाँ पर save कर लिया, इस preset में वह आ चुका है, ठीक है, CC 2021 देख सकते हैं, यहाँ पर save हो गया, अब हम इसे ok करते हैं, ठीक है, यह action हमारी बन चुकी है, अब इसे हम stop कर लेते हैं, action ready हो गया हमारा, अब इसे हम बन कर देते हैं, अब इन चारों को हम select करते हैं, इन चारों को select करने के बाद, फिर हमें इसमें action को apply करना है, फिर यहां से हमें button mode में आ जाना है, button mode पे आने के बाद, यहां repeat action लिखा हुआ, उसके उपर हमें click करना है, जैसे इस पर click करेंगे, फिर यहां पर अपना group पुछेगा जो हमने set 1 बनाया था, उस set 1 को select करते हैं, यहाँ पे cc लिखा हुआ जो action है, उसे select कर लेना है, और यहाँ पे selected layer वाला, यह check करना है, और इसे add कर देना है, action 1 को, यहाँ पे add कर दिये, अब process पे click कर देना है, जैसे click करेंगे तो देख सकते हैं हमारी वो action, sorry लगता हमने सारे layer को select नहीं किया, एक, दो, तीन, इन सभी को select करने के बाद, repeat पे click करना है, यहाँ पे हमारा set 1, add action, process हो रही है, थोड़ी time लगीगा, सभी layer पे वो apply करेगा, तो देख सकते हैं, वो सभी layer के उफ़र apply हो चुका है, ठीक है, अब जैसे दूसरा कुछ हमें इस पे दूसरे color का tone बना लेते हैं, चलो एक दूसरा कोई सभी action, यह तो action के जरूए हुआ, आप अपनी action जो load किये हैं, उसे भी देख लेते हैं, यहाँ पे भी same process है, अगर आ लेते हैं, ठीक है, जैसे ही है, यहाँ पे हम action create करते हैं, यहाँ पे selective color, selective color लिखके करते हैं, ठीक है, selective color बना लिए, selective color बनाने के बाद इससे हम stop रखते हैं, जैसे किसी एक पे हम adjustment करते हैं, जैसे इस layer के उपर हम adjustment करते हैं, ठीक है, selective color बना रहे हैं, अब इसके बाद हमें यहाँ पर action record करना है और selective color में चले जाना है जैसे यहाँ पर मैं black में कुछ फिर परिवर्थन करता हूँ जैसे यहाँ रेड कर दिया yellow कर दिया mezenta किये कुछ भी किया इसके उपर ठीक है यह हो गया अब यहाँ पर curve किया थोड़ा सा brightness contrast इसमें हमने दे दिया इस तरीके से अब इस action को हमें यह radio का stop कर लिए अब बाकी के तीनों पर यह और यह और यह तीनों लेयर पर हम shift करके select कर लिए अब तीनों पर हमें इसे apply करना है अब यहाँ पर हम button mode पर आ जाते हैं और repeat वाले पर click करना है आपका जो भी action है सभी को use करने के लिए हमें repeat पर ही click करना है repeat पर click करने के बाद यह तीसरा वाला हमें select करना है यहाँ से आपका set select कर लेना है ठीक है जो भी जिस set पर आपने बनाय हुआ action को अभी मैंने इस master action वाले में बनाया है तो यहाँ पर सेलेक्टिव कलर जो shortcut में हमने लिखा है सीसी उसे select करना है और इसे add action पर click करना है click करने के बाद हम जैसे process पर click करेंगे यह process work करेगा देख सकते तीनो लेयर पर apply हो चुगा है तो इस तरीके से आप कोई सा भी action को apply कर सकते हैं जैसे आपने portraiture का action बना है समझ लीज़े अभी मैं इसी पर ही दिखा देता हूँ चलो इसे वापस लाते हैं इस सारे soft का action लगा देते हैं चलो ठीक है जैसे हम यहाँ पर एक action create कर लेते हैं button more से निकाल रहे हैं यहाँ पर हम चलो set one के अंदर एक action create कर लेते हैं एक action कर लेते हैं soft का ठीक है यह soft हमने किया अब हम filter में जाते हैं image nomic में जाते हैं portraiture में जाते हैं आप जिस भी चीज़ से soft कर रहे हैं manual कर रहे हैं जैसे भी उसका use कर सकते हैं यहाँ पर हम medium select करते हैं इसे ok करते हैं ठीक है तो देख सकते हैं इस image में हमारा soft हो चुका है अब इसे हम थोड़ी से sharpness डाल देते हैं sharpen unsarp इतना रखते हैं ठीक है ok करते हैं अब action को हम stop कर लेते हैं अब एक में तो यह हमारा हो चुका है एक layer में हमारा काम हो चुका है अब जो बाकी में हमें apply करना है आप action बनाए होंगे आपके पास action ready होगा तो खाली सिर्फ image को select ही करना है अब तीन images को मैंने select किया अब action में गए इसे button mode करता हूँ और यहाँ पे repeat action पे click करते हैं repeat action पे click करने बाद यह तीसरा check करना है हमें और फिर यहाँ पे जो हमने set 1 बनाया है set 1 के अंदर अभी हमने soft बनाया इसे select करना है इस soft को हमने select किया यहाँ पे add पे click करना है action हमारा add हो चुका है process होने के लिए अब इस process वाले button पे white color में है इसलिए आपको दिखाई कम दे रहा है इस process वाले button पे आपको click करना है तो देखेंगे यह process होगा और देखो यह soft भी होगा sharp भी होगा तीनों पे एक साथ हो जाएगा आप किसी भी चीज का action इस तरीके से use कर सकते है देख सकते हैं वो skin soft हो चुका है आप zoom करके छोटा होगा तो आपको दिखाई नहीं देगा तो वीडियो पूरा देखें next हम filter का भी बनाने वाले है next में जिससे आपको किसी भी single click में सारे images पर एक साथ filter अपलाई हो जाए ऐसा भी action बनाने वाले है वो action भी जल्दी आने वाला है और चले पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं फिर किसी next वीडियो में